Welcome to Redon Web TV. आज हमारे रिव्यू सेक्शन में जो साउंड सिस्टम है, बहुत ही क्लासिकल साउंड सिस्टम है, F&D कंपनी का है T70X। आज के हमारे रिव्यू में इसको हम अपने शामिल करेंगे। T70X 2.0 की कैटेगरी में ये सेट है और इसके अंदर तमाम तर फीचर्स हैं, फंक्शंस हैं। इसमें जो इनपुट है वो आप H D M I arc है और कोक्सिल है, ऑप्टिकल है। आप दो ऑडियो इनपुट ऑक्स कनेक्टिविटी वो आप इसके अंदर दे सकते हैं। एंड सेकंड इसके अंदर ब्लूटूथ है 5.0 और वायरलेस माइक की कनेक्टिविटी है। वायरलेस माइक की जो कनेक्टिविटी है वो प्रोफेशनल है। प्रोफेशनल आपको जो है आउटपुट मिलेगी। इको और माइक का वॉल्यूम है। माइक का इसके अंदर वॉल्यूम जो फंक्शन है वो आप ऑफ भी कर सकते हैं और ऑन भी कर सकते हैं रिमोट के ज़रिए। तमाम तर फीचर्स हैं, फंक्शंस हैं इसके अंदर। एफएम रेडियो है, इसके अंदर ट्यूनर है। एंड सेकंड आप करोगे यानी कि आप सॉन्ग प्ले करने के बाद आप इसको अपने साथ भी माइक यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसके कंटेंट्स देखेंगे। कंटेंट्स में आ, हमें इसमें मिलती है वन प्लस टू की केबल जो कि प्रोफेशनल है, स्टैंडर्ड क्वालिटी की है, गेज इसका फुल है जो होना चाहिए स्टैंडर्ड। सेकंड नंबर पे हमें मिलती है ऑक्स कनेक्टिविटी की केबल यानी कि वन प्लस वन की केबल है। तीसरे नंबर पे हमें इन दोनों स्पीकर्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए केबल मिलती है जो कि प्रोफेशनल है और हैवी ड्यूटी केबल है। जैसे कि आप इसका गेज देख सकते हैं कि फुल गेज है क्योंकि हैवी ड्यूटी है, हैवी इसमें से साउंड पास होगा। और लेंथ जो है वो इसकी तकरीबन जो है वो इसकी लेंथ 10 फीट है। सेकंड इसके अंदर पावर केबल है जो कि टेप केबल है और इससे कनेक्ट होगा। ज़बरदस्त केबल है, प्रोफेशनल है, ओरिजिनल केबल है। इसके अंदर माइक है जो कि 746 मेगा हर्ट्ज़ पे काम करेगा और हाई फ्रीक्वेंसी है, बहुत ही ज़बरदस्त रिसेप्शन होगा इसके माइक का। सेकंड इसके अंदर मैनुअल निकलते हैं और ये एक अदद रिमोट निकलता है जो कि प्रोफेशनली है। रिमोट के अंदर आप देख सकते हैं कि बटन्स हैं, इसके मैं फीचर्स आपको दिखा देता हूँ। ठीक है जी, ये आप देख सकते हैं माइक का माइक का ऑन ऑफ है। माइक ऑन ऑफ कर देंगे तो आपका ऑफ कर देंगे तो माइक अगर कोई बच्चा छेड़ भी देता है तो साउंड ख़राब नहीं करेगा। माइक का वॉल्यूम आ गया, इको आ गया। सेकंड जो है वो इसके अंदर बाकी तमाम तर फीचर्स हैं, फंक्शंस हैं, बेस टेबल सब आप कंट्रोल कर सकते हैं। अब हम बात कर लेंगे इसके मटेरियल की। इधर सिल्क डूम ट्यूटर वन इंच का यूज़ किया गया है और आप ऊपर से इसको देख सकते हैं, बिल्कुल जहाज़ का जो फ़ैन होता है बिल्कुल वही इसका डिज़ाइन दिया गया है। ई यानी कि यहाँ से जो ट्यूटर है वो एक एक आपको जो है वो बीट साफ सुनाई देगा। बाकी ऊपर से आप देख सकते हैं इसमें टेक्सचर है, वुडन है, एमडीएफ मटेरियल का बना हुआ है ये। सामने इन्होंने ग्लॉसी दे दिया है, ये भी ग्लॉसी शेप है, बिल्कुल एक नया टच है, नया स्टाइल है।
अच्छा 5.25 इंच के इसके वूफर्स हैं, जो कि ड्यूल woofer यूज़ किए गए एक साइड पर इसके। और यहाँ पर इन्होंने नोब जो दी है वो कोन वाली है, और यानी कि यही डिज़ाइन है सेम जैसा यहाँ पे यूज़ किया गया है वही यहाँ पे कॉम्बिनेशन रखा है। गोल्डन कलर का इसका जो है वो पर्दा यूज़ किया गया है। साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी बनाएगा। यहाँ पे भी एक अदर ट्यूटर यूज़ किया गया है जो कि एक इंच का है। ठीक है जी, एक जो साउंड सिस्टम है इसके अंदर यहाँ पे इसका आठ इंच का सब woofer है, अच्छी क्वालिटी का है, हाई फिनिश्ड है। ये पूरा मटेरियल जो है वो एमडीएफ है और तकरीबन फोर्टीन से फिफ्टीन एम एम के गेज के अंदर बना हुआ है। अब हम इसके अगर वेट की बात करेंगे तो इसका जो वेट है सिंगल यूनिट का ट्वेल्व पॉइंट फाइव के जी का वेट है इसका, ये साढ़े बारह किलो के करीब है। और इसके जो वॉट्स हैं वो 80 वॉट्स आर एम एस का ये एक यूनिट है। दूसरे यूनिट की हम तरफ आ जाते हैं, ये इसका मेन यूनिट है जिसमें आपका ऑन ऑफ का सिस्टम आ गया सामने। टच बटन है, इसमें स्विफ्ट बटन नहीं है, टच बटन है, उभरे हुए नहीं है। यहाँ पे इसकी एलईडी आ जाती है। सेकंड नंबर पे सोर्स है, फिर इसका वॉल्यूम है, प्लस आ गया, वॉल्यूम माइनस आ गया इसका, और बाकी जो है वो ये नेक्स्ट ट्रैक, प्रीवियस ट्रैक और प्ले पॉज आ गया। यहाँ पे भी सेम है। इसका जो woofer है, woofer जो यूज़ किया गया, इसके जो एजेस हैं राउंड, उसके इन्होंने एबीएस मटेरियल यानी कि प्लास्टिक जो है वो एबीएस मटेरियल से इन्होंने कवर किया है इसको। ये भी इन्होंने एबीएस मटेरियल यूज़ किया है जो कि स्टैंडर्ड होता है, क्वालिटी होती है जो कि साउंड सिस्टम्स में चलता है ये। आ, ये भी एबीएस मटेरियल इन्होंने फुल इसको जो फिनिश किया है, बंद किया है, वो एबीएस मटेरियल के साथ किया है। अब मैं इसको बैक पैनल से आपको दिखाऊंगा। ओके जी, हम इसके बैक पैनल पर आ गए। यहाँ पे आपको एक वायर नज़र आता है जो कि इसका जो वायर है ये एफएम का एरियल है। सेकंड नंबर पे जो है इसका मॉडल नंबर मेंशन हो जाता है टी सेवेंटी एक्स। यहाँ पे आपकी एच डी एम आई की कनेक्टिविटी आ गई है, यू एस बी आ गया है आपका प्लेयर। सेकंड ये यहाँ पे ऑप्टिकल आ गई है, कॉक्सिल आ गई है, माइक वन माइक टू, आप वायर माइक भी यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। Second audio input, audio input में दो इन्होंने ऑक्स कनेक्टिविटी दी हुई है, यानी कि दो आप एट अ टाइम लगा सकते हैं, चलेगा एक वक्त में एक। ये प्रोफेशनल जैक्स हैं, दोनों स्पीकर्स आपस में कनेक्ट होंगे। ये वाइट वाली जो वायर है ये इसमें लग के यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी। ठीक है जी, बाकी ये सारे इसके वॉट्स वगैरह सब मेंशन किए हुए हैं। थिकनेस आप इसकी देख सकते हैं, एजेस देख सकते हैं, बॉडी बहुत खूबसूरत है, साउंड क्वालिटी बहुत ही शानदार है इसकी। टी सेवेंटी एक्स का रिव्यू है, साउंड क्वालिटी हमने इसकी सुनी हुई है। अगर आपका ट्वेंटी बाई ट्वेंटी का रूम है, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव का रूम है तो भी बहुत अच्छा है, और आप इसको थिएटर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, होम सिनेमा के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप म्यूज़िक लिसनर हैं या आप सिंगिंग वगैरह करते हैं या घर में कोई प्रोग्राम है आपका, तो बेहतरीन कलेक्शन है, ज़बरदस्त सिस्टम है ये। इसका प्राइस अपडेट आगे पीछे होता रहता है। इस वक्त तकरीबन सिक्सटी सिक्सटी फाइव थाउजेंड इसका राउंड अबाउट चल रहा है Pakistan में, और 2023 में इस वक्त जुलाई का महीना है ये। तो वीडियो देखने का आप लोगों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।